Hello everyone, welcome to my channel code story with Mike. तो आज अपने स्ट्रिंग्स के प्लेलिस्ट का वीडियो नंबर 33 करने जा रहे हैं। Leetcode number 3006 and Leetcode number 3008 और आज का वीकली कॉन्टेस्ट का क्वेश्चन नंबर 2 एंड 4 है ये। मैंने इस क्वेश्चन को इसीलिए पिक किया क्योंकि इससे रिलेटेड मैंने एक चीज़ पढ़ाई थी आपको दो दिन पहले, KMP algorithm, और सेम KMP algorithm को कॉपी पेस्ट मैं करूंगा आज कोड में और देखना आपका क्वेश्चन कैसे सॉल्व होता है। बस इसीलिए मैंने आज इसको पोस्ट किया है और आज मैं फ्री था इसीलिए मैं कॉन्टेस्ट के लिए बैठा भी था और ये दोनों क्वेश्चन देखा, इज़ रियली हैप्पी। ठीक है, तो बहुत लोगों का कमेंट ऑलरेडी आ भी चुका है। देखो इसने क्या लिखा है कि इसने 12 जनवरी को मेरा KMP का वीडियो देखा और आज का क्वेश्चन 2 और क्वेश्चन 4 बना लिया इसने, है ना, KMP use करके। इसने भी वही लिखा कि इसने कल देखा मेरा KMP का video, I watch your full one hour video on KMP और आज इसने क्वेश्चन 2 और 4 बना लिया। सर आज KMP ही आ गया, मज़ा आ गया, फोर्थ वाला सॉल्व कर लिया, thank you, not solve third one time, it's okay, third वाला भी आ जाएगा वीडियो, बट KMP से बन गया होगा इनका भी क्वेश्चन। ठीक है, तो देखो मैं क्यों आपको अ, ये सब दिखा रहा हूँ, अपनी तारीफ करने के लिए नहीं, आपको ये रियलाइज़ करवाने के लिए कि अगर आप कोई चीज़ को अच्छे से समझते हो ना, जैसे KMP था, आपने समझा कि KMP का क्या मकसद है, KMP का गोल क्या था, एक स्ट्रिंग को दूसरे स्ट्रिंग में ढूंढना इफिशिएंटली। तो आज का क्वेश्चन 2 और 4 में भी वही चीज़ है कि एक स्ट्रिंग को दूसरे स्ट्रिंग में आप ढूंढ रहे हो, लेकिन इफिशिएंटली आपको ढूंढना पड़ेगा। सेम उसी तरह का क्वेश्चन है। तो देखो इन लोगों के माइंड में क्लिक कर गया ना कि अच्छा हाँ KMP use कर सकते हैं। ठीक है, और भी बहुत सारे स्ट्रिंग फाइंडिंग एल्गोरिदम्स हैं, जैसे रैबिन कार्प है, उसको भी यूज़ कर सकते हो, है ना। तो वो सब भी वीडियो आएगी मेरी स्ट्रिंग एल्गोरिदम्स वाले प्लेलिस्ट में। बट मैं आपको रियलाइज़ करवाना चाहता हूँ कि इसीलिए समझा करो किसी भी चीज़ को। जैसे डाइक्स्ट्रा मैंने पढ़ाया था, उसको समझो कि क्या रीज़न है, क्यों कोई चीज़ किया गया उसमें। मैंने KMP पढ़ाया था, उसको भी समझो कि वहाँ पर कोई चीज़ की गई है तो क्यों की गई है, ताकि फ्यूचर के क्वेश्चंस, रिलेटेड क्वेश्चंस ईजी बन सके। तो इतना लंबा भाषण आपको ये रियलाइज़ करवाने के लिए था। अब जल्दी से आ जाते हैं क्वेश्चन पे। Leetcode number 3006 and Leetcode number 3008, दोनों एग्जैक्टली सेम क्वेश्चन है, एक ज़रा सा चेंज नहीं है, बट दोनों में कंस्ट्रेंट डिफरेंट है। इसका कंस्ट्रेंट पार्ट 1 का कंस्ट्रेंट थोड़ा सा लूज है और पार्ट 2 का कंस्ट्रेंट थोड़ा सा टाइट है। बट हमारा जो KMP का जो सोल्यूशन है ना, वो ऑलरेडी ऑप्टिमल सोल्यूशन है, है ना। तो दोनों प्रॉब्लम में हम सेम कोड कॉपी पेस्ट मारेंगे और दोनों एक्सेप्ट हो जाएगा। ठीक है, तो चलो पहले तो क्वेश्चन समझते हैं, उसके बाद हम इसको intuition लगा के सॉल्व करेंगे। तो देखो प्रॉब्लम स्टेटमेंट तो दोनों का सेम है, तो इसी को पढ़ लेते हैं। You are given a zero index string S, आपको एक एस दे रखा है, ये देखो इतना बड़ा सा स्ट्रिंग है यहाँ पर, ठीक है, ओके। उसके बाद क्या दे रखा है, और एक और स्ट्रिंग है ए और एक और स्ट्रिंग है बी, तो तीन स्ट्रिंग दे रखा है। ये एक हो गया आपका एस, ये ए और ये बी, ठीक है, और एक के नाम का के इंटीजर दे रखा है, ओके। अब देखो बोलता क्या है, कोई भी इंडेक्स आई वो ब्यूटीफुल कब कहलाएगा, उसका कंडीशन दे रखा है, वो ब्यूटीफुल तब कहलाएगा जब उस आई वो इंडेक्स आई ऑब्वियस से वो आउट ऑफ बाउंड नहीं होना चाहिए, ठीक है। I less than equal to S dot length minus A dot length क्यों बोला वो यहाँ पर समझ में आएगा। उस इंडेक्स आई में ना आपको ये स्ट्रिंग ए मिल जाना चाहिए, ठीक है। जैसे मान लेते हैं ये ए, ए जो स्ट्रिंग है वो एम वाई है ना, तो देखो यहाँ पर एम वाई है लास्ट में, ये रहा, है ना। तो इसीलिए बोल रहा है कि आई जो है S dot length minus A dot length से लेस देन या इक्वल टू होना चाहिए, ताकि आपको ये स्ट्रिंग मिल जाए एम वाई, है ना। ये एम वाई मिल गया आपको आई इंडेक्स पे, ठीक है। ये क्लियर, ये क्लियर। और एक और बोल रहा है, एक और इंडेक्स जे होना चाहिए such that J less than equal to S dot length minus B dot length, और उस जेथ इंडेक्स पर ये बी स्ट्रिंग आपको मिल जाना चाहिए। देखो जैसे ये बी है ना, जो बी स्ट्रिंग है वो स्क्विरल है, तो स्क्विरल कहाँ मिला देखो तो यहाँ पर मिल गया आपको। तो ये जे इंडेक्स हुआ जहाँ पर ये स्क्विरल स्टार्ट हुआ है, जेथ इंडेक्स पे ये स्क्विरल स्टार्ट हुआ, आपको फाइंड आपने उसी इंडेक्स पर किया है। तो आपने क्या किया, इस स्ट्रिंग को यहाँ पर ढूंढा और इस स्ट्रिंग को भी यहाँ ढूंढा, ठीक है। और ये ध्यान रखना कि ये जो एम वाई है ना बहुत जगह मिल सकता है। एक तो यहाँ दिखा मुझे, तो इंडेक्स नंबर थर्टी थ्री है ये, एक यहाँ दिखा मुझे, ये इंडेक्स नंबर सोलह है, ठीक है। एक स्क्विरल यहाँ दिख रहा है, एक स्क्विरल यहाँ दिख रहा है, ठीक है। ये इंडेक्स नंबर फोर पर मिला और ये इंडेक्स नंबर आई थिंक अट्ठारह है। तो मल्टीपल जगह मिल सकते हैं। तो और लास्ट क्या है कि जिस इंडेक्स पर आपको ए मिला था और जिस इंडेक्स पर आपको बी मिला था, है ना, उन दोनों का एब्सोल्यूट डिफरेंस है ना less than equal to K होना चाहिए, ठीक है। और return the array that contains beautiful indices, हर वो आई इंडिसेस आपको रिटर्न करना है, है ना, sorted order from smallest to largest, ठीक है। तो देखो ये इस एग्जांपल से देखते हैं, यहाँ पर ए दे रखा है, यहाँ पर जो ए दे रखा है ना वो एम वाई है। तो यहाँ पर देखो क्या बोलता है, द इंडेक्स सोलह इज ब्यूटीफुल. क्यों? क्योंकि देखो एस के सोलहवें इंडेक्स पर अगर जाओगे तो वहाँ पर माई मिल जाएगा आपको, ये रहा, ये सोलहवां इंडेक्स है, यहाँ पर आपको माई मिल गया देखो, ठीक है, ओके, सोलहवां इंडेक्स पे मिल गया। अब and there exist an index four with, देखो यहाँ पर इंडेक्स नंबर फोर पे देखो स्क्विरल मिल गया, ठीक है। तो मैं लिख देता हूँ कि आपको ए कौन कौन से इंडेक्स पे मिला था। ए कौन कौन से इंडेक्स पे मिला आपको, एक तो मिला सोलहवां इंडेक्स पे मिला, और एक देख रहा हूँ ए पता है मुझे यहाँ मिल रहा है, देखो माई, वो थर्टी थर्ड इंडेक्स पर मिला है मुझे। सिमिलरली बी आपको कौन कौन से इंडेक्स में मिला, एक तो बी आपको स्क्विरल आपको यहाँ पर मिला इंडेक्स नंबर फोर पर, और एक आपको बी मिल रहा है यहाँ स्क्विरल पर, आ, ये है अठारहवां इंडेक्स है शायद, हाँ ठीक है। तो ये मैंने लिख लिया कि सोलह और तैंतीस इन दोनों इंडेक्स में ए मिला था और बी जो है वो चार और अठारह में मिला था, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। अब देखो ध्यान देना, ये मेरा आई इंडेक्स है, याद है? जहाँ पर आपको ए मिलता है उसी को आई इंडेक्स बोल रहा है ये, ये रहा, जहाँ पर आपको ए मिल रहा है वो आई इंडेक्स है। तो ये सारे आई इंडिसेस हैं, आई इंडिसेस, बट वो ब्यूटीफुल है कि नहीं वो हमें देखना पड़ेगा। और ये क्या है, ये जे इंडिसेस है, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। अब ये क्या बोलता है कि हमें बस ये चेक करना है कि क्या आई माइनस जे का मॉड्यूलो, आई माइनस जे का modulo less than equal to K है, ठीक है। तो चेक कर लेते हैं क्या दिक्कत है। ये आई एक सोलह को उठाते हैं, सोलह माइनस कोई भी जे को उठाओ, पहले चार को उठाते हैं, चार, क्या ये लेस देन इक्वल टू के है? के की वैल्यू क्या है, पंद्रह है, यस, है ना, बारह लेस देन इक्वल टू पंद्रह होता है, यानी कि सोलहवा, सोलहवा जो आई इंडेक्स है ना वो एक ब्यूटीफुल इंडेक्स है। तो आंसर में अपना मैंने सोलह डाल लिया, ठीक है। तो चलो सोलह को तो मैंने देख, देख लिया कि सोलह एक ब्यूटीफुल इंडेक्स है, तो सोलह तो टिक मार्क कर दिया मैंने। और इंडेक्स को देख लेते हैं, ते-, तैंतीस है, तो देखते हैं तैंतीस माइनस जे, जे में या तो चार को ले लो या तो अठारह को ले लो, दोनों से ट्राई मार लेंगे। तैंतीस माइनस चार कितना हुआ, ट्वेंटी नाइन हुआ। क्या ये लेस देन इक्वल टू पंद्रह है? नहीं, ठीक है। लेकिन दूसरा देखते हैं, दूसरा एक और जे है हमारे पास, अठारह है, हाँ तैंतीस माइनस अट्ठारह लेस देन इक्वल टू पंद्रह है, ठीक है। तो कोई भी एक ऐसा इंडेक्स मिल गया ना जिसमें ये वाला रूल फॉलो हो रहा है, आई माइनस जे का absolute difference less than equal to K है, है ना। ये जो आई है ना, भले फोर से ब्यूटीफुल इंडेक्स नहीं बना पा रहा था वो, ठीक है, लेकिन एटीन से बना लिया उसने, इस आई ने, है ना, इसने एटीन से बना लिया क्योंकि थर्टी थ्री माइनस एटीन का module less than equal to fifteen है, ये यानी ये कंडीशन भी मेरा पास कर गया। तो ये ब्यूटीफुल इंडेक्स है, ये भी थर्टी थ्री भी एक ब्यूटीफुल इंडेक्स है, तो मैंने थर्टी थ्री आंसर में लिख दिया, ठीक है। मतलब आप Beautiful Indices आई वाले ही हैं सिर्फ, है ना, आई ही रिटर्न करना है आपको आंसर में, और सॉर्टेड ऑर्डर में रिटर्न करना है, सोलह तेरह सोलह तैंतीस, इसलिए देखो इसका आंसर सिक्सटीन और थर्टी थ्री है। तो हमारा सबसे बड़ा सरदर्द यहाँ पर यही है कि ये जो ए है ना, किस किस इंडेक्स में मुझे मिला है वही तो निकालना है बस, और ये जो बी है मुझे किस किस इंडेक्स पे मिला मुझे वही निकालना है, एज सिंपल एज दैट. तो सबसे एफिशिएंट तरीका क्या आप जानते हो आज के टाइम पे, जो एक पर्टिकुलर स्ट्रिंग को एक पर्टिकुलर दूसरे स्ट्रिंग में कहाँ कहाँ वो निकल आया है, कहाँ कहाँ उसके अकरेंसेस, उसका इंडेक्स निकाल सके। सबसे एफिशिएंट एल्गोरिथम मैंने जो आज तक पढ़ा रखा है आपको वो है के एम पी। के एम पी यही तो करता था कि एक गिवन, अ, टेक्स्ट को, है ना, जैसे मान लेते हैं यहाँ पर एक ये टेक्स्ट है हमारा, इसको ढूंढता था कि ये किस किस इंडेक्स में प्रेजेंट है हमारे इस इनपुट पे, यही तो करता था के एम पी। और वो इफिशिएंटली हमें सारे इंडिसेस रिटर्न करके दे देता था जहाँ जहाँ पर ये, ये वाला स्ट्रिंग प्रेजेंट होगा। सिमिलरली के एम पी से इसको भी निकाल लेंगे कि ये जो बी वाला स्ट्रिंग है वो हमारे एस वाले स्ट्रिंग में, इसमें किस किस इंडेक्स से प्रेजेंट है। तो ये दोनों जब निकल गया उसके बाद तो सिंपल लॉजिक है, उसके बाद बाद आपको क्या करना है, बस चेक करना है कि फॉर ये सिक्सटीन जो आई इंडेक्स है क्या ये ब्यूटीफुल है, ये सोलह जो आई इंडेक्स है वो क्या ये ब्यूटीफुल है, बस यही तो करना है आपको। तो सबसे पहला स्टेप आपके मन में क्या आ गया कि भाई के एम पी लगाओ है ना, और भेज दो। क्या है भाई, किसको ढूंढना है, ए को ढूंढना है। यहाँ पर लिखते हैं KMP लगाओ, ए को ढूंढना है, किसमें, एस में ढूंढना है। जो जो इंडिसेस हैं उसको एक वेक्टर में स्टोर कर लो। वेक्टर ऑफ, इसका नाम क्या देते हैं, आई इंडिसेस। इसमें सारे आ गए मेरे, आ, वो इंडिसेस आ गए जहाँ जहाँ पर ए प्रेजेंट है एस में, ठीक है। Similarly vector of J indices, J indices क्या था, जहाँ जहाँ पर बी प्रेजेंट है मेरा, जहाँ जहाँ पर बी प्रेजेंट है मेरा इन एस। तो ये दोनों जब निकल ही गया है, इसके बाद तो बड़ा सिंपल सा चीज़ है, हमें बस ये चेक करना है कि हर आई इंडिसेस मतलब आई इंडिसेस ब्यूटीफुल है कि नहीं, कौन कौन से आई इंडिसेस ब्यूटीफुल है, ठीक है। अब बस हमें वो चेक करना है। तो बस अब हमारा लास्ट और फाइनल स्टेप क्या होने वाला है, find the beautiful indices I, है ना। बस Beautiful Indices अब निकाल लेना, क्योंकि आपको इंडिसेस तो मिल गए जहाँ जहाँ पर ए प्रेजेंट है इन द स्ट्रिंग एस, और आपको वो इंडिसेस भी मिल गए जे जहाँ जहाँ पर बी प्रेजेंट है इन द एस वाला स्ट्रिंग, ठीक है। अब बस आपको यही पता करना है क्या ये 16 ब्यूटीफुल है, क्या ये 33 ब्यूटीफुल है, बस यही चेक करना है। तो सबसे सिंपल तरीका क्या है चेक करने का, कि आई इंडिसेस में एक को उठाओ, 16 को उठा लिया और देख लो कि क्या 16 किसी से भी, किसी से भी ये रिलेशन बना पा रहा है, एब्सोल्यूट वैल्यू ऑफ 16 माइनस चार less than equal to K है क्या, या फिर एब्सोल्यूट वैल्यू ऑफ 16 माइनस अट्ठारह less than equal to K है क्या। अगर है, किसी एक से भी है, तो ये ब्यूटीफुल है, ट्रू, ये ब्यूटीफुल है, है ना, तो उसको रिजल्ट में डाल देंगे, ठीक है। सिमिलरली 33 को भी उठाएंगे, किसी एक से भी, 33 माइनस चार का मॉड्यूलो निकालो, less than equal to K है क्या, नहीं है, कोई बात नहीं, आगे और चेक करते हैं, किसी एक से मिल जाएगा तो बस ट्रू मार्क कर देंगे कि वो ब्यूटीफुल है। हाँ, तैंतीस माइनस अट्ठारह less than equal to K है, तो ये ट्रू मार्क कर दिया कि ये भी ब्यूटीफुल है, तो इसको भी आंसर में डाल दिया। और ये, और ये ना ऑटोमेटिकली सॉर्टेड ऑर्डर में ही इनपुट होगा, देखो ध्यान दो, क्योंकि KMP क्या करता था, सॉर्टेड ऑर्डर में ही हमें रिटर्न करके देता था इंडिसेस, तो हमें उसके टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो ये मेरा आंसर आ गया। तो ये देखा जाए तो अभी जो आपने क्या किया, एक एक को पकड़ा और यहाँ ढूंढा जिसके साथ भी बैठ जाए, फिर इसको पकड़ा, फिर यहाँ ढूंढा जिसके साथ भी बैठ जाए, वो कंडीशन सेटिस्फाई कर जाए। तो ये एन स्क्वायर आप कर रहे हो, क्वाड्रेटिक दिमाग लगा रहे हो यहाँ पर। मतलब मैं क्या बोल रहा हूँ, for I in I indices, हर एक आई को पकड़ रहे हो और आप क्या चेक कर रहे हो, एक और फॉर लूप लगा के जे इन जे इंडिसेस, ठीक है। If I minus जे का absolute value less than equal to K हो गया, तो रिजल्ट में आपने आई को डाल दिया और ब्रेक कर गए कि हाँ अब नेक्स्ट आई को देखना है। बट ये फॉर लूप देख रहे हो, डबल फॉर लूप हो गया, ये तो आपका एन स्क्वायर चला जाएगा ना वर्स्ट केस में, है ना। तो एन स्क्वायर भी शायद पास हो जाएगा टे, सारे test cases जहाँ तक मुझे लग रहा है, बट मैंने ये एन स्क्वायर नहीं लगाया था, बट आप एन स्क्वायर से भी ट्राई कर लेना, है ना, डबल फॉर लूप लगा के ट्राई कर लेना। उससे भी एक सिंपल तरीका है, देखो ध्यान दो, इन सबको हटा देता हूँ।
उससे भी एक सिंपल तरीका है। देखो मैं क्या करूँगा कि भाई यहाँ पर एक एक करके 16 को पहले पकड़ता हूँ, ठीक है। तो अब ध्यान दो, आपको कौन-कौन से इंडिसेस चाहिए। ऐसे इंडिसेस चाहिए जो 16 माइनस जे से एब्सोल्यूट वाली less than equal to K हो, यही चाहिए ना आपको। तो, तो जे क्या-क्या हो सकता है वो सोचो। अगर मान लेते हैं इसको आप खोलोगे इस इक्वेशन को, तो एक पॉसिबिलिटी तो ये है कि 16 minus J less than equal to K होगा, और दूसरी पॉसिबिलिटी क्या है, 16 minus J greater than equal to minus K. ये आपने बचपन में पढ़ा होगा कि एक एब्सोल्यूट को जब आप खोलते हो ना तो यही दो पॉसिबिलिटी हो सकती है, ठीक है। अगर माइनस आया तो साइन यहाँ बदल जाएगा, ये दो पॉसिबिलिटी में खुल सकता है ये, ठीक है। तो यहाँ से जे निकालो, J is greater than equal to sixteen minus K, है ना। के को इधर ले आया, जे को उधर भेज दिया। यहाँ पर जे निकालो, J is less than equal to sixteen plus K, ठीक है। मतलब कोई भी एक ऐसा इंडेक्स जो greater than equal to sixteen minus K हो and less than equal to sixteen plus K हो, है ना, वो मेरा आ, ये वैलिड होगा, है ना, कि वो इसको उस चीज़ को सेटिस्फाई कर जाएगा। कोई भी एक ऐसा जे जो 16 माइनस के से जस्ट बड़ा या इक्वल टू हो या 16 प्लस के से जस्ट छोटा या इक्वल टू हो, ठीक है। तो देखते हैं, पहले तो क्या करते हैं, 16 माइनस के निकाल लेते हैं और 16 प्लस के निकाल लेते हैं, ठीक है। तो 16 माइनस के की वैल्यू कितना है, 15 है ना, तो 16 माइनस पंद्रह वन हो गया, और 16 प्लस पंद्रह है ना, 31 हो जाएगा, ठीक है। तो अब मुझे क्या करना है, एक ऐसा इंडेक्स ढूंढना है जो greater than equal to one हो and less than equal to thirty one हो, ठीक है। तो चार है क्या? यस, चार भी है। कोई भी एक मिल जाए तो ये 16 वैलिड आंसर हो जाएगा, ठीक है, है ना, क्योंकि मैं 16 के लिए निकाल रहा हूँ। तो मैंने क्या किया कि 16 के लेफ्ट मोस्ट यानी कि 16 माइनस के से लेकर 16 के राइट मोस्ट 31 तक मैं कोई भी एक ऐसा इंडेक्स ढूंढ लिया तो मतलब 16 एक ब्यूटीफुल इंडेक्स है। तो 4 है ना, 1 से 31 के बीच में आ रहा है, 18 भी 1 से 31 के बीच में आ रहा है, तो 16 डेफिनेटली एक ब्यूटीफुल इंडेक्स है। सिमिलरली 33 को देखो, आ, इस बार निकालते हैं 33 का, 33 माइनस के, 33 प्लस के, ठीक है। तो 33 माइनस 15 कितना होता है, 33 माइनस 15, तेरह में पाँच गया आठ, एक अठारह होता है, ठीक है। और 33 प्लस 15 48 होता है, ठीक है। तो देख लेते हैं क्या चार ग्रेटर देन इक्वल टू अट्ठारह less than equal to forty eight है, नहीं, अठारह देखो ग्रेटर देन इक्वल टू अठारह है, less than equal to forty eight है, तो अठारह एक वैलिड है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ, किसी एक से भी ये अगर वैलिड कंडीशन हो रहा है तो ये ब्यूटीफुल इंडेक्स है।
ठीक है? तो ये तो मैंने मैथमेटिकली समझाया, बट अगर आप दिमाग भी लगाओगे ना, तो जैसे ये आई एक सोलह इंडेक्स है, ये सोलह, ये सोलह है ना, एक आई इंडेक्स है, तो जो भी इंडेक्स आप चाहोगे जो सोलह minus J less than equal to K बन जाए, तो ऑब्वियस सी बात है आप क्या चाहोगे कि सोलह से के लेफ्ट में जाओ, सोलह माइनस के, और सोलह से के राइट पे जाओ, सोलह प्लस के। और कोई भी इंडेक्स अब मिल जाएगा ना इस रेंज में, कोई भी इंडेक्स मिल जाएगा, जे इंडेक्स, कोई भी जे इंडेक्स इस रेंज में मिल जाएगा, तो ऑब्वियस सी बात है वो हमेशा ये फॉलो करेगा ही sixteen minus J less than equal to K, क्योंकि इतना ही रेंज ही है उसका, ठीक है। तो ये तो मैंने ऐसे ही समझा दिया, बट ऊपर मैंने ये मैथमेटिकली भी आपको समझाया, ये और ये, है ना, यहाँ से निकाला मैंने, ठीक है। तो ये तो समझ में आ गया। अब एक चीज़ आपने ध्यान दिया मैंने कैसे निकाला, मतलब आपको क्या करना है, सबसे पहले तो लेफ्ट मोस्ट निकाल लेना, लेफ्ट लिमिट निकाल लेना for a given I, I minus K, और राइट लिमिट निकाल लेना, राइट लिमिट क्या हो जाएगा आई प्लस के। अब आपको क्या करना है, कोई भी ऐसा नंबर, कोई भी ऐसा नंबर जो इन दोनों रेंज के बीच में हो, ठीक है, वो मेरा अ, तो वो it will make my I index as valid, है ना, I th index as valid as beautiful, ठीक है। तो बड़ा एक सिंपल सा तरीका है यहाँ पर देखो, ये अरे आपका सॉर्टेड है तो यार बाइनरी सर्च लगा के निकाल लो ना, अब लोअर बाउंड निकाल लो, एक ऐसा एलिमेंट जो जस्ट आई माइनस के से बड़ा हो एंड आई प्लस के से छोटा या इक्वल हो, ठीक है। तो मैं सिंपली या तो बाइनरी सर्च अपना लिख लो, या तो मैं सिंपली लोअर बाउंड लगा दूंगा। लोअर बाउंड लगा दो इस पे, लोअर बाउंड किस पे लगाओगे, जे इंडेक्स, क्योंकि आपको जे ढूंढना है ना, जे इंडेक्स से लोअर बाउंड निकाल दो, किसको निकाल, लेफ्ट लिमिट का निकाल लेना कि लेफ्ट लिमिट से जस्ट इक्वल एंड बड़ा, ठीक है, जस्ट इक्वल या तो बड़ा। लोअर बाउंड का काम क्या होता है, it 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 returns the first element which is just greater than equal to the given input. हमारा इनपुट क्या है, लेफ्ट लिमिट, तो लेफ्ट लिमिट से just greater than equal to एक इंडेक्स हमें दे देगा, ठीक है। और हमें वही निकालना ही था कि जे जो है just greater than equal to sixteen minus K, यानी कि लेफ्ट लिमिट होना चाहिए। लेकिन जो इंडेक्स ये ला के देगा मुझे, मुझे ये भी चेक करना पड़ेगा कि वो जे से लेस देन इक्वल टू भी होना चाहिए। तो मान लेते हैं यहाँ पर मुझे इटरेटर मिल गया just greater than equal to left limit के एलिमेंट का, हमें यहाँ ये भी चेक करना पड़ेगा कि if asterisk I T जो है ना, it must be less than equal to sixteen plus K also, मतलब right limit I plus K, right limit also. अगर ऐसा है इसका मतलब तो क्या हुआ कि वो इससे ग्रेटर देन इक्वल टू है एंड इससे लेस देन इक्वल टू है, तो मतलब वो पक्का ये वाला रूल फॉलो करेगा ही करेगा, I minus J less than equal to K, ठीक है। तो मैंने लोअर बाउंड की मदद से निकाला है, आप डबल फॉर लूप लगा के भी निकाल सकते हो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। बट मेन मकसद क्या था, आपको ये सिखाना कि भाई KMP छिपा हुआ था इसमें और आपने KMP use करके इंडिसेस निकाले हैं कि नहीं, ठीक है। तो देखो मैं अभी क्या करूंगा, KMP का कोड एग्जैक्टली कॉपी पेस्ट करूंगा जो दो दिन पहले मैंने आपको पढ़ाया था, बट आप खुद से लिखने का कोशिश करना, देखना आपको आपके जहन में है कि नहीं वो कंसेप्ट, ठीक है। कोई बात नहीं, भूलते हो तो दोबारा देख देख कर कोड करो, लेकिन प्रैक्टिस इसी को कहते हैं, तभी सीखोगे। सिमिलर क्वेश्चन बनाओ सेम कंसेप्ट पे, आपको दिमाग में रह जाएगा हमेशा के लिए, ठीक है।
यहाँ तक क्लियर है? तो मैं लोअर बाउंड से निकाल लूँगा और ये हमारा रिजल्ट आई को हम ऐड रिजल्ट में ऐड करते चलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देख लो, ड्राई रन करके दिखा देता हूँ। ये मान लेते हैं आई है, ठीक है। मैंने क्या किया, सिक्स, सिक्सटीन माइनस के निकाल लिया, सिक्सटीन प्लस के निकाल लिया, उसका जस्ट यहाँ पर लिख के देख लेते हैं, सिक्सटीन माइनस के और सिक्सटीन प्लस के, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो गया, सिक्सटीन माइनस के मतलब पंद्रह था, वन हो गया, सिक्सटीन प्लस पंद्रह कितना हो गया था, इकतीस हो गया था शायद, ठीक है। तो जे में लोअर बाउंड लगाते हैं सिक्सटीन माइनस के का, वन से just greater than equal to element कौन है, चार है, मिल गया। पहला एलिमेंट यही है जो सिक्सटीन माइनस के से जस्ट बड़ा या तो इक्वल है, ठीक है। क्या ये less than equal to thirty one है, सिक्सटीन प्लस के, यस। तो आई मेरा ब्यूटीफुल इंडेक्स है, है ना, क्योंकि इसको एक इंडेक्स मिल गया है जिससे वो वो वाला रिलेशन बना पा रहा है, I minus J less than equal to K, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है, ओके। तो आई मेरा ब्यूटीफुल इंडेक्स हो गया। अब आएंगे इस पे थर्टी थ्री, ठीक है। तो थर्टी थ्री माइनस के और thirty three plus K, similarly same चीज़ यहाँ पर भी लगाएंगे। क्या ये तो थर्टी थ्री माइनस पंद्रह कितना था, थर्टी थ्री माइनस पंद्रह, ये था हमारा अट्ठारह था ना, ठीक है, ये था हमारा अट्ठारह, और यहाँ पर कुछ आएगा, मान लेते हैं फोर्टी टू या ऐसा कुछ आ रहा था। तो यहाँ पर कोई एक ऐसा एलिमेंट है जो ग्रेटर देन इक्वल टू अट्ठारह है, मतलब अट्ठारह का लोअर बाउंड निकालोगे तो ये आपको ये रिटर्न करेगा, है ना। तो ऑब्वियस है ये ग्रेटर देन इक्वल टू एटीन है, less than equal to forty two है, तो ये भी हमारा वैलिड इंडेक्स हो गया आई, ब्यूटीफुल। इसीलिए हमारा आंसर सोलह और तैंतीस है, ठीक है। तो अब देखो सेम कोड को मैं आ, इसमें भी चिपकाऊंगा, ठीक है, और सेम कोड इसमें भी चिपकाऊंगा, दोनों के दोनों एक्सेप्ट हो जाएंगे। तो चलो जल्दी से कोड करते हैं और टाइम कॉम्प्लेक्सिटी भी मैं उसी में आपको डिस्कस करके दिखा दूंगा, ओके। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आ, पार्ट वन को कर लेते हैं, ये पार्ट वन है, सेम कोड पार्ट टू में भी कॉपी करेंगे और देखना वो भी एक्सेप्ट हो जाएगा, ठीक है। तो मैंने आपको बोला था ना कि सबसे पहले मैंने क्या बोला था कि चलो पहले तो इसका लेंथ निकाल लेते हैं, जो हमारा एस इनपुट है ना उसका लेंथ निकाल लो, int n is equal to S dot length, ठीक है। अब मुझे क्या करना था, vector of int I underscore indices, ये क्या करेगा, KMP एल्गोरिथम से मेरा क्या निकाल के दे देगा, जहां जहां पर आ, मैं लिख देता हूँ KMP एस, मतलब ए जो है, ए वाला स्ट्रिंग है वो एस में कहाँ कहाँ प्रेजेंट है, ठीक है। सिमिलरली जे इंडिसेस निकाल लेता हूँ, ये मेरा क्या बताएगा, हर वो इंडिसेस जहां जहां पर बी प्रेजेंट है इन एस, ठीक है। तो देखो अब मैं KMP algorithm copy paste कर रहा हूँ, बट आप मत करना, आपको रिवाइज करना है तो खुद से टाइप करना, ठीक है। तो मेरे देखो ये स्ट्रिंग्स में चले जाना मेरे रिपोजिटरी में, उसमें एक मैंने बना रखा है स्ट्रिंग एल्गोरिथम का अलग से रिपोजिटरी, इसमें सारे स्ट्रिंग के एल्गोरिथम में डालूंगा। ये KMP का कोड है, देखो एग्जैक्टली KMP का कोड मैं कॉपी मार रहा हूँ, ठीक है। ये कॉपी मार दिया पूरा का पूरा, यहाँ से लेकर यहाँ तक, ठीक है। तो इसको मैं यहाँ पर कॉपी पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। अब देखो ध्यान दो, आ, इसको थोड़ा सा पीछे कर, ठीक है, इंडेंट कर दिया। और KMP नाम फंक्शन का नहीं है, सर्च है, तो KMP बना दिया मैंने इसको, ठीक है। यहाँ तक क्लियर। तो KMP ने मेरा सारा काम करके दे दिया, ठीक है। तो मैं इसको मिनिमाइज कर देता हूँ, ठीक है। उसके बाद तो बहुत सिंपल है कोड, मैंने आपको बताया था कि भाई पहले तो वेक्टर ऑफ इंट रिजल्ट ले लो, है ना। और याद रखना कि ये ऑलरेडी सॉर्टेड फैशन में देता है मेरा input output, already sorted, already sorted, है ना। जैसे जैसे क्योंकि इंडिसेस में मिलते चले जाते हैं कोई भी स्ट्रिंग, तो वो ना इंडेक्स को डालते चला जाता है आगे बढ़ते बढ़ते, तो इंडेक्स ऑलरेडी सॉर्टेड वे में आते हैं KMP से। रिजल्ट बना लिया हमने, अब एक एक करके सारे इंडिसेस पे जाते हैं, int and I is equal to in I indices, ठीक है। इसके बाद मुझे क्या करना है, पहले तो मैंने बोला लेफ्ट लिमिट निकाल लो, int left underscore limit is equal to I minus K. लेकिन एक चीज ध्यान देना, मैंने वहां पर नहीं बताया था कि आई माइनस के नेगेटिव भी तो जा सकता है, तो नेगेटिव क्यों जा रहे हो, मैक्सिमम जीरो तक चले जाना, ठीक है। अगर नेगेटिव चला गया तो जीरो तक चले जाना, आई माइनस के। इसलिए देखो max of zero minus K कर दिया, क्योंकि अगर आई माइनस के नेगेटिव चला गया तो जीरो मैक्सिमम होगा ऑब्वियसली, तो जीरो सेट हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह राइट अंडरस्कोर लिमिट में क्या करना था, आई प्लस के करना था, लेकिन मान लेते हैं अगर आई प्लस के मेरा आउट ऑफ बाउंड हो गया तो, तो उस केस में minimum of N minus one, है ना, मिनिमम इतना इंडेक्स रखना पड़ेगा। आई प्लस के मान लेते हैं हज़ार हो गया, ठीक है, बट मेरा जो एस का जो मैक्सिमम इंडेक्स है वो एन ही है, एन माइनस वन ही है, तो देखो एन माइनस वन सेट हो जाएगा उस केस में, ठीक है। तो ये ज़रूरी स्टेप है ताकि आउट ऑफ बाउंड से आप बच सको, ठीक है। इसके बाद मैंने क्या बोला कि ये लेफ्ट लिमिट मिल ही गया, तो लेफ्ट लिमिट को ढूंढ लेते हैं, auto I T is equal to lower bound, है ना। लेकिन ध्यान देना मेरा जो इसका कोड है ना, जो मैंने Github में लिखा है, JAVA में मैंने लोअर बाउंड की जगह एक अलग से लोअर बाउंड का फंक्शन लिख दिया है, तो अपर है, आप दोनों तरीके से कर सकते हो। मैंने C++ में लाइब्रेरी यूज़ की है। लोअर बाउंड जे इंडिसेस में ढूंढना है इस आई वाले इंडेक्स को, बिगिन से लेकर एंड तक, किसका भाई लेफ्ट लिमिट का लोअर बाउंड ढूंढना है। यहाँ तक क्लियर है। अब देखना, ध्यान देना, सबसे पहले तो ये चेक कर लो कि I T is not equal to J underscore in indices dot end, मतलब मिल गया है रिजल्ट। अगर not equal to J indices dot end है, इसका मतलब रिजल्ट मिला है, कुछ ना कुछ तो मिला है, ठीक है। और, और ये एक और चीज चेक कर लेना कि asterisk I T, asterisk I T से क्या मिलेगा, वैल्यू मिल जाएगा कि उस इंडेक्स पे कौन सा वैल्यू है। वो greater than equal to left limit तो है ही, लेकिन it should be less than equal to right limit also, है ना। यहाँ से ये चेक कर लिया, अगर ऐसा है तब तो result dot push underscore bag, ये जो आई वाला इंडेक्स है ना, ये मेरा ब्यूटीफुल है, Beautiful Index आई, इसको डाल दिया। और अगर ऐसा नहीं तब तो कुछ करना ही नहीं है, आई मेरा Beautiful Index नहीं है तो आगे बढ़ जाएंगे, ठीक है। और लास्ट में हमें क्या करना है, रिटर्न रिजल्ट कर देना है, ठीक है। रन करके देखते हैं, we should be able to pass all the test cases. Same code को हम कॉपी पेस्ट करने वाले हैं अभी पार्ट टू में, ठीक है।
ओके, यहाँ पर अगर आप ध्यान दोगे तो हमने KMP का कोड कैसे लिखा था कि वो one based index result return करता था, है ना। तो हमें वन बेस्ड इंडेक्सिंग नहीं चाहिए, हमें चाहिए जीरो बेस्ड इंडेक्सिंग ना। तो यहाँ पर प्लस वन हटा दो, है ना। ये आपको याद होगा अगर आपने मेरा KMP वाला वीडियो देखा है कि नहीं। इसीलिए प्री रिक्विजिट क्या है भाई, KMP वाली वीडियो ज़रूर से देखना मेरी, एक घंटे की वीडियो, बट KMP का पूरा मैंने उसमें ताला खोल दिया है। देखो एक्सेप्ट हो गया है। अब देखो सेम प्रॉब्लम मैं खोलने जा रहा हूँ पार्ट टू वाला, ठीक है। पार्ट टू वाले पे जाते हैं, पार्ट टू वाले पे चले जाते हैं। पार्ट टू, सॉरी लिंक गलत दे दिया मैंने, पार्ट टू शायद ऐसे निकलेगा, हाँ। तो पार्ट टू में देखो अभी मैं क्या करूँगा ना, सेम कोड जाके कॉपी पेस्ट करने वाला हूँ, एकदम सेम कोड, ठीक है। सेम कोड कॉपी कर दिया, ओके। इसको सबमिट करके देखते हैं, देखना पास हो जाएगा ये भी। पार्ट टू ये हार्ड मार्क्ड है। Indeed yes we have passed all the test cases for this code also, ठीक है। टाइम कॉम्प्लेक्सिटी अगर आपको याद होगा तो देखो ये जो है ना कंप्यूट एलपीएस और KMP, तो KMP का टाइम कॉम्प्लेक्सिटी ओ ऑफ इसका लेंथ और इसका लेंथ होता है, दोनों का समेशन। तो ओ ऑफ ए का लेंथ मान लेते हैं एम है और इसका लेंथ एन है, तो O of M plus N होगा। इसका भी ओ ऑफ, अगर बी का लेंथ मान लेते हैं, कुछ भी मान लो, टी मान लो, टी प्लस एन होगा, ठीक है। तो है तो लीनियर ही ना, ठीक है। और यहाँ पर आई इंडिसेस मान लेते हैं ओ ऑफ एन इसका लग रहा है, क्योंकि एन इंडिसेस है, वर्स्ट केस में मान लेते हैं एन इंडिसेस है, लेकिन लोअर बाउंड लगा रहे हैं जे इंडिसेस में, तो लोअर बाउंड का टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होता है, ओ ऑफ लॉग एन, ठीक है। तो एन इंटू लॉग एन हो गया ओवरऑल टाइम कॉम्प्लेक्सिटी। ये एन टाइम्स चलेगा और अंदर लॉग एन चल रहा है, तो एन इंटू लॉग एन, तो ओवरऑल क्या हो जाएगा, ओवरऑल क्या हो गया, O of N log N, ठीक है। और ऊपर क्या था, O of M plus N, सबको जोड़ दो, बट सबसे बड़ा वाला यही है, एन लॉग एन है मेरा टाइम कॉम्प्लेक्सिटी। यहाँ तक क्लियर है। तो अब देखो JAVA का कोड दिखा देता हूँ। देखो मेरे Github वाले रेपो में जाओगे तो वहाँ पर आपको दोनों मिल जाएंगे, find beautiful string array one और टू दोनों मिल जाएंगे। दोनों का कोड सेम है, ये C प्लस का कोड है, यहाँ नीचे JAVA है। तो JAVA भी बहुत सिंपल है। देखो ये तो KMP है पूरा का पूरा, यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरा KMP था ऊपर, है ना। और यहाँ पर बस आपने KMP कॉल करके आई इंडिसेस और जे इंडिसेस निकाल लिया, ठीक है। और देखो आई इंडिसेस से इटरेट मार रहे हो, लेफ्ट लिमिट निकाला, राइट लिमिट निकाला। उसके बाद देखो लोअर बाउंड मैंने अलग से अपना लिख दिया, ये रहा लोअर बाउंड। आपको क्या करना है, जे इंडिसेस वाले अरे में लेफ्ट लिमिट का लोअर बाउंड निकालना, तो मैंने बाइनरी सर्च से निकाल लिया, वो आप पर आप कैसे भी निकाल लो, ठीक है। तो लोअर बाउंड निकाला और लोअर बाउंड का चेक कर लिया कि भाई वो जे इंडिसेस डॉट साइज से कम होना चाहिए और J indices dot get lower bound less than equal to right limit से भी छोटा मतलब होना चाहिए, less than equal to right limit होना चाहिए, ठीक है। तो एग्जैक्टली सेम कोड है C प्लस की तरह, तो JAVA भी आपका क्लियर है यहाँ पर। टाइम कॉम्प्लेक्सिटी भी हमने सीख लिया है। सबसे ज़रूरी लेसन मैंने स्टार्टिंग में ही बता दिया कि कोई कॉम्प्लेक्स एल्गोरिदम आप अगर आपने पढ़ा है, जैसे KMP पढ़ा है, कॉम्प्लेक्स है ये, तो इस पर रिलेटेड क्वेश्चंस बनाओ, तब जाके आपके दिमाग में बैठेगा ये, ठीक है। See you guys in the next video, thank you.